तो आज हम समानुपात एवं विचरण, एवं विचरण के अंतरगत, प्रत्यक्ष विचरण, एवं व्यूतकर्म विचरण, एवं इन विचरणों के आम जिंदगी में उप्योगों के बारे में जानेगे तो आईए सबसे पहले समानुपात के बारे में जानेगे तो समानुपाव्ट को जानने के लिए आईए इस उदाहरण का उपयोगले इस उदाहरण में एक वाहन द्वारा निश्चत समय पर निश्चत दूरी तई की जा रही है जैसे कि 2 घंटे में 120 किलोमेटर 3 घंटे में 160 किलोमेटर 4 घंटे में 140 एवं 5 घंटे में 300 किलोमेटर की दूरी ताई की जा रही है इस उदाहरण में देखें यहाँ पर अगर आप 120 का वनुपात 2 से लेंगे तो यहाँ 60 वाए 1 आएगा इसी प्रकार अब 180 का वनुपात लें 3 से यह भी 60 वाए 1 आएगा एवं 240 का वनुपात 4 से लें यह भी 60 वाए 1 आएगा एवं 300 का वनुपात 5 से लें यह भी 60 वाए 1 आएगा यहाँ पर देखें यहाँ पर सभी अनुपात एक दूसरे के बराबर हैं जो कि 60 के बराबर है, अर्था यह सभी अनुपात एक दूसरे के समानुपात हैं, तो यहाँ पर 120, 2, 183 समानुपात हैं, इसी प्रकार, 180, 3, 240 इपम 4 भी एक दूसरे के समानुपात हैं, तो हम कह सकते हैं, कि अगर A, B, C और D समानुपात में हैं, तो A का अनुपात B से बराबर होगा, C का अनुपात D से, एक दाहरन ले लें, जैसे कि 5, 10, 6 और 12, यह चारों समानुपात में हैं, यह कैसे, 5 का अनुपात 10 से देखें, तो यह 1, 2 आ रहा है, यह की 6 का अनुपात 12 के बराबर भी है, तो हमने अभी समानुपात के बारे में पढ़ा, अब हम विचरण के बारे में पढ़ते हैं, तो आईए, उदाहरन के जरिये समझे, पहला उदाहरन मैंने लिया है, जिसमें वाहन प्रत निश्चत घंटे पे, एक निश्चत किलोमेटर को तैगा रहता है, यहां पे आप ध्यान से देखें, कि जिस प्रकार समय बढ़ता जा रहा है, उसी प्रकार दूरी भी बढ़ती जा रही है, तो आप सोच भी सकते हैं कि जादा दूरी तै करने में वाहन को जादा समय लगेगा, और कम दूरी पर करने में वाहन को कम समय लगेगा अर्थाथ यहाँ पर दूरी और समय में प्रत्यक्ष विचरण है तो प्रत्यक्ष विचरण हमने क्या समझा कि अगर कोई चीज बढ़े तो उससे जो दूसरी चीज सम्बंधित है वह चीज भी बढ़े और घटे तो दूसरी सम्बंधित चीज भी घटे तो इसे प्रत्यक्ष विचरण कहते है जैसे कि हमने देखा यहाँ पर दूरी और समय दूरी और समय में कि दूरी बढ़ती जा रही है तो समय भी बढ़ता जा रहा है और दूरी घड़ती जाएगी तो समय भी घड़ता जाएगा तो यहाँ पर दूरी और समय में प्रत्यक्ष बिचला है अब यहाँ पर ध्यान से देखें कि 120 का अनुपात में 2 से लेता हूँ तो 60 आता है हमने अभी पिछले बार किया इसी प्रकार 180 का अनुपात में 3 से लूँ तो यह भी 60 आता है एवं 240 का अनुपात में 4 से लूँ तो यह भी 60 एवं 300 का अनुपात 5 से लूँ तो यह भी 60 आता है तो परत्यक्ष बिचलाण की यह एक खास विशेष्टा है कि इनके अनुपाप बराबर होते है ये देखे 60 बराबर आ रहा है तो हम कह सकते हैं कि अगर y और x में प्रत्यक्ष विच्रण है तो y का अनुपाप x से k आएगा जहां पर यह k अचर है अचर का अरधा कि k का मान बदलेगा नहीं यहां स्थिर रहेगा तो यहां पर k अचर है दूसरी चीज़ देखें अगर हम x को दूसरी तरफ ले जाए तो y बराबर हो जाएगा k x के तो यहां प्रत्यक्ष विच्रण का यहां प्रत्यक्ष विच्रण का समी करण है गनित में प्रत्यक्ष विच्रण को एक और चिंद के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है अगर गनित में इस चिंद के द्वारा प्रत्यक्ष विच्रण को प्रदर्शित किया जाता है अगर आपको कहीं भी इस प्रकार का चिंद दिखे इसका अर्थ है कि y और x में प्रत्यक्ष विच्रण है अर्थात अगर y का मान बढ़ेगा तो x का भी मान बढ़ेगा अगर x का मान घटेगा तो y का मान भी घटेगा यहाँ एक y और x में संबंध बताता है कि किस परकार का संबंध है बढ़ने का संबंध है अर्थात x अगर बढ़ रहा है तो y बढ़ रहा है X अगर घट रहा है तो Y में क्या संबधार है इस संबंध को यह प्रदश्य करना है इससे हम X और Y का माल ग्यात नहीं कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे बराबर का चिन नहीं है अगर हमें यहाँ पे बराबर का चिन लाना है तो एक अचर के साथ इस X को गुणा करना पनता है और आप यहाँ देखें कि यह समिगरण और यह समिगरण बराबर है अरथाथ अगर Y और X में प्रत्यक्ष विचरण है Y का अनुपात X से के आएगा अथवा Y और X में ऐसा संबंध हम देखें तो इस प्रकार हम गणित में प्रत्यक्ष विचरण को दर्शा देखें आईए प्रत्यक्ष विचरण पे एक प्रश्न करें इस प्रश्न में बच्चों की संख्या इवम जमा राशी दी हुई है अरथाथ बच्चे कही परियाटर पे जा रहे हैं उन्हें राशी जमा करने पड़ रहे है उस परियाटर पे लिए तो प्रश्न में दिया भी गया है कि बच्चों की संख्या इवम जमा राशी में प्रत्यक्ष वितरा है और हम खुद भी सून सकते हैं थि बच्चों की संख्या अगर बढ़ेगी तो जमा राशी साफ सी बात है बढ़ेगी अगर बच्चों की संख्या कम होगी तो कम बच्चे जाएंगे तो कम बच्चे जमा राशी करेंगे तो हम ये खुद भी सोच सकते हैं आईए अब इस प्रश्न को हल करें यहाँ पर टीन रिक्स्थान है इस रिक्स्थान में बच्चों की संख्या हमें बतानी है यहाँ पर जमाराशी बतानी है और यहाँ पर बच्चे की संख्या बतानी है मान लेते हैं यहाँ पर बच्चे की संख्या X है यहाँ पर जमाराशी Y है और यहाँ पर बच्चे की संख्या Z है क्योंकि बच्चों की संक्या और जमा राशी में प्रत्यक्ष बित्रण है तो 5 का अनुपात 10 से बराबर होगा X का अनुपात 20 से बराबर होगा 30 का अनुपात Y से और ये बराबर होगा Z का अनुपात 80 से यह हमने अभी पिछले बार किया तो X का अनुपात 20 से 5 यह 10 दिया हुआ है तो यहां से X का माना जाएगा यह हुजाएगा 1 यह हुजाएगा 2 तो X का माना जाएगा 10 तो Y का मान लेके Y के मान को हल करें 30 का अनुपात Y से 5 में 10 के मुणा जाएगा तो Y 20 को दो 2 के बराएगा जाएगा 60 अब Z का मान लेके Z का अनुपात C से 5 यह 10 के बराएगा तो Z का मान लेका जाएगा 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 तो इस करकार हमने X अरथाथ बच्चे की संख्या निकाली Y एवं Z को भी हल किया अरथाथ अगर बच्चो की संख्या 10 होगी तो उन्हें जमा 20 रुपे जमा गर्मी होगी और अगर बच्चो की संख्या 30 है तो उन्हें 60 रुपे जमा गर्मी इसी प्रकार अगर बच्चो की संख्या 40 होगी तो जमा राशी ने 80 रुपे की गर्मी होगी तो इस प्रकार हमने प्रत्तक्ष विजरण के बारे में पढ़ा, आईए अब व्यूत करम विजरण के बारे में पढ़े तो इसको समझने के लिए एक उदाहरण को देखें इस उदाहरण में मजदूरों की संख्या और दिन अरथाब एक दिवार को बनाने में मजदूरों को कितने दिन लग रहे हैं तो यहाँ पे 30 मजदूर है तो 4 दिन लग रहे हैं यहाँ पे मजदूर कम हुए अरथाब 20 हुए तो 6 दिन लगेंगे साफसी बात है क्योंकि मजदूर की संख्यागर कम हो जाएगी तो जादा दिन लगेगा उने बनाने में इसी प्रकार और कम हो गई तो और भी जादा दिन लगेगा और था बारा दिन लगेगी तो और यहाँ पर भी पाच मजदूर हो गए काफी कम मजदूर हो गए तो यहाँ पर दिन भी बहुत जादा हो गई तो यहाँ पर ध्यान से देखे इस उदाहरण में मजदूरों की संख्या कम होती जा रही है तो दिल बढ़ते जा रहे हैं यहाँ पर प्रत्यक्ष विचरण से उल्टा चल लगा है तो ऐसे संबंद को व्यूत्करम विचरण कहते हैं तो इस उदारण में मजदूरों की संख्या और देन में व्यूद्ध कराम विच्रण अब यहां ध्यान से देखें कि हमने प्रत्यक्ष विच्रण में क्या किया था कि इनका अनुपाद लिया था परधात तीस का अनुपाद देखा था इनका अनुपाद आएगा 15 वाय दोग कि अगराबर 15 वाय दो की बराबर 20 का अनुपाद 6 से ले तो दूसरे काटे 10 और यह 10 वाय 3 10 का अनुपाद 12 से ले तो यह 5 वाय 6 और 5 का अनुपाद 24 से ले तो 5 वाय 4 यहाँ पर यह अनुपाद बराबर नहीं आ रहे हैं यह देखें 15 वाय 2 10 वाय 3 के बराबर नहीं है इसी प्रकार 5 वाय 6 के भी बराबर नहीं है और 5 वाय 24 के भी बराबर नहीं है तो इस व्यूतकरम विच्रण में इन अनुपादों को जरीए इसकी विशेष्टा को नहीं स प्रकार अगर आए 20 को 6 से गुणा करूँ तो कमाल की बात है यहाँ पर भी 120 आ रहा हुए इसी प्रकार 10 को मैं 12 से गुणा करूँ तो भी 120 आएगा पर 5 को मैं 24 से गुणा करूँ तो ये भी 120 है तो यहाँ पर व्यूतकरम विचरण की विशेषता जलगती है क्योंकि यहाँ पर हमें एक अचर मिल गया है अर्थाथ एक ऐसा मान मिल गया है जो बदल नहीं रहा है जिस प्रकार हमने प्रत्यक्ष विचरण में एक अचर निकाला था अनुपातों के जरिए यहाँ पर अमचर निकाल रहे हैं गुड़ा के जरिए तो व्यूतकरम विचरण की यह विशेषता है तो हम कह सकते हैं कि अगर वाई और एक्स में व्यूतकरम विचरण है तो वाई गुड़े एक्स के के बराबर होगा और यहाँ पर जो k है वह अचर है अरधा इसका माल नहीं बदल रहा है तो हम x को दूसरी तरफ ले जाए तो यह k का नुखात x तो y k के नुखात x के बराबर हो जाएगा तो यह व्यूतकरण मिचरण का समीकरण है जिस प्रकार हमने प्रत्यक्ष विचरण को विशेश्चन के द्वारा प्रदर्शित किया था इसी प्रकार इसको भी विशेश्चन के द्वारा प्रदर्शित किया लाता है और वह इस प्रकार के प्रदर्शित किया है यह संबंध y और x में बता रहा है और वह कैसा संबन कि अगर आप X के मान को बढ़ाएंगे X के मान को बढ़ाएंगे तो Y का मान घटने लगेगे और X के मान को अगर घटने देंगे तो Y का मान बढ़ेगे तो यह व्यूतक्रम विचरण को बता रहा है अर्थाथ Y और X में व्यूतक्रम विचरण है तो मैंने अचर से वन बैक स्गूरा है द्यान से देखे कि यहां समीगरण इस समीगरण के बराबर है तो अभी हमने व्यूतकरम विचरण के बारे में पराएं तो किस प्रकार हम व्यूतकरम विचरण को गणेत में परदर्शित कर सकते हैं इन सब चीजों के बारे में पराए आईए अब फ्यूत क्रम विजरण पर कुछ सवाल करें तो इस प्रश्ण में बच्चों को परियाटक पर ले जाये जा रहा है स्कूल ने कुछ दस बच्चों से सौ राशी ली लेकिन किसी कारणवश उन दस में से एक बच्चे ने जाने से मदा कर दिया तो स्कूल को उस बच्चे को कितनी राशी वापस करने में तो पहले तालिका बना ले जिसमें बच्चों की संक्या एवं जमा राशी पहले क्या था कि दस अगर बच्चे हैं तो कुल सौ राशी देनी पड़ रही है बच्चों को स्कूल में और प्रश्ट में दिया गया है कि उन दस में से एक बच्चे ने जाने से मना कर दिया अर थाथ अब बच्चों की संख्या हो गई लौ तो अब हमें जमा राशी निकालने है अगर और हमें प्रश्ट में निकालना है कि कि कितनी राशी वापस देनी पड़ेगी उस बच्चे क तो अगर हम इस जमा राशी को निकाल दे और सौ में से अगर इस जमा राशी को घटा दे तो वो राशी तो उतनी ही राशी स्कूल को वापिस करनी होगी अब हम पता करते हैं कि बच्चों की संक्या एवं जमा राशी में प्रत्यक्ष विचरण है या फिर व्यूत क्राम विचरण है तो सोच के देखें कि बच्चों की संक्या अगर बढ़ेगी तो ज्यादा राशी जमा होगी स्कूल में और बच्चों की संख्या कम होगी तो राशी भी कम जमा होगी रथाथ बच्चों की संख्या एवं जमा राशी में प्रत्यक्ष विच्रण है तो हमें पता है जब प्रत्यक्ष विच्रण होता है तो अनुपात वराबर होते हैं अधाब 10 का अनुपात 100 से 9 का अनुपात मानने तहीं यह राशी X है तो X का मार हो जाएगा 9 गोने 100 बटे 10 अधाब 90 तो यह राशी 90 हुई तो कितनी राशी वापस देनी पड़ेगी स्कूल को उस बच्चे को वापस राशी 100 में से लब्टे को घटा करते हैं तहाब 10 रुपे 10 रुपे उस एक बच्चे को वापस कर रहे हैं तो इस प्रकार हमने इस प्रश्ण को हल किया तो आज हमने समानुपात एवं विचरण के बारे में पड़ा एवं विचरणों का उप्योग हम आम जिंदगी में कहां पर कर सक करते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में भी पड़ा है